कोलकाता के आज जी होस्पीटल में एक ट्रेनी डॉक्टर का शब मिलने को लेकर हंगामा मचा हुआ के सूत्रों के हवाले सिफ जानकारी ये है कि पोस्ट मॉटम की प्रात्मिक रिपोर्ट सामने आई और उसमें ये कहा गया है कि डॉक्टर की गला खोटकर हत्या हुई है और उसमें रेप के बाद हत्या की बात भी सामने आई इस बीच एक संदिग्द को गिरफतार करके पूश्ताच की जारी है सरकार ने जाज के लिए इस पूरे ही मामले में एसाइटी का गचन किया के लेकिन इस बीच साथी डॉक्टर्स की जो नाराज़गी है जो उनका गुसा है वो सड़कों पर आपको नजर आ रहा है इन तस मैं खड़ा हूँ कोलकाता के एक सरकारी हस्पताल में सरकारी मेडिकल कॉलेज में ऑरजीगार हस्पताल और उस आरजीगार हस्पताल से जो कल का जो नजरा मिला था यहां पे एक PGT यानि Post Graduate Training Doctor की यहां पे उनका हत्या होई है ऐसा आरोप आ रहा था और उनके परिवार का आरोप था कि बलातकार के बाद उनका हत्ता क्या गया है और Post Matem के बाद यह बाद आज पुलिस को भी कहना पर रहा है कि हाँ पहले बलातकार क्या गया था और फिर उस डॉक्टर के हत्ता क्या गया है मैं जहां पे खड़ा हूँ मेरे पीछे जो आपतकालिंग बिल्डिंग है वहां की चौथी मंजिल पे एक सेमिनर रूम है रात को नाइट डूटी कर रहे थे वो डॉक्टर और वहां पे उनको रेप किया गया फिर उनका मडर किया गया ऐसा ही Post Matem के बाद जो लोग जाच कर रहे हैं उनका कहना है इस सिल्सले में एक यहां के जो कर्मचारी है वो डिरेक्टली यहां पे इन्वॉल्ब नहीं है लेकिन यहां पे वो आते जाते रहते हैं बाहर ही है फिर भी हर वक्त यहां हस्पटाल के अंदर वो मिलते हैं ऐसे एक संजैर राय नाम का एक विक्ति को अभी गिरबतार किया यहां पर मैं तुदि दिखाना चाहोंगा कि भारी मात्रा में यहां पर डॉक्टर लोग वह यहां पर बेटे हैं और उनका कहले है कि असुरक्षा का माहूल है और उन्हें सुरक्षा चाहिए क्योंकि night duty जब करते हैं यह डॉक्टर लोग उनका कहना है, कि उनका security क्या है? और मैं बात करना चाहूँगा, यहां पे जो लोग मौझुट हैं, उनसे, के पहले तो मैं यह पूचना चाहूँगा, कि जिनको गृरपतार क्या गया है, जिनको गृरपतार क्या है, आप लोगों का अभी माम क्या है? अभी हम जिसे भी ग्रेपतर किया है उन लोग हम चाहते हैं कि पूरी जास्टीस मिले जिसके साथ यह हुआ है बहुत ही मतलब हम लोग बहुत शॉक्त है और शेमफूल भी है क्योंकि आरजी को इतनी बड़ी कालेज है हमारे इंसिट्यूशन में उसकी डिपार्टमेंट में है एक लड़की उसका रेप हुआ है उसके पर मार्डर हुआ है वी वांट जास्टीस यह हमारा स्लोग कब तक चलेगा आप लोग सीजूशन में तो देखें पूलिस के सूत्रों के हवाले से जो दावा किया जा रहा है उसके मताब एक लेडी डॉक्टर से पहले रेप किया पर जख्म के निशान है और पैर और आखों से ब्लीडिंग हो रही थी ये बात सामने आई मू नाक पर ब्लड क्लॉट मिले हैं पेट चहरे होट दाइने हाथ एडी में चोट के निशान पाए गए हैं और नाखून से जख्म के भी निशान नजर आ रहे हैं तो देखें पो उत्रे हुए हैं और इंसाफ की मांग की जा रही है ये चार तस्वीर आपको हम दिखा रहे हैं लेडी डॉक्टर की निर्मम हत्या एक आरोपी को गिरफतार किया गया है अभी तक इस पूरे ही मामले में SIT का गचन इस पूरे ही मामले की जाज SIT कर रही है एक संजे रॉय नाम का शक्स है जिसको गिरफतार किया गया उससे पूछताज भी लगातार हो रही है लेकिन इस पूरे की मामले को लेकर और लॉज एन ओर को लेकर बीजेपी हमलावर है टीमसी सरकार पर देखें अस्प बचेगा नहीं इसके बाद हमें आशा है कि जल्दी जो अपरादी है उसको पकड़ा जाएगा ये बहुत ही शरमना घटा है बहुत ही दुखत डॉक्टर जो एमडी पढ़ रहा ही थी उस पर इसी अपनाचाण हुआ तो इनक्वेस रिपोर्ट अभी नहीं आया है आने से सब पताईए जो पॉस्ट ग्राजुएट ट्रेनी आज आज जीकर जैसा हस्विटल में काम कर रहे थे जो जिस हालत में उनका बॉडी मिला गया कंप्लीटली निर्वस्त्र और बहुत बॉडी में बुरुजिस खत जो है बहुत जादा इसको देकर लगता है उसको रेप करके खून किया गय है तो हम लोग का दाबी है सी बी आई इंवेस्टिगेशन हो और ऐसे भी शाम के वक्त के बाद आप पोस्टमाटम नहीं कर सकते हैं लेकिन यहां पर इन लोग पोस्टमाटम कर रहे हम लोग चाहते हैं कि परिवार यह बोले कि वो प्रिजर्व करें बॉडी और कल हम लोग केंड्रिय सरकार के कोई हस्पटाल से पोस्टमाटम करेंगे करकि यहां का यह सरकार का स्टेट सिस्टम से अगर पोस्टमाटम हो तो जो सचाई है वो फिर से दब जाएगा यह वारदात आठ अगस्ट की है और आज दस तारीक है कोलकाता के आज जी हॉस्पिटल की एक हतना है जहां लेडी डॉक्टर के साथ बरबरता हुई और इसकी खब तब मिली जब 9 अगस्ट की सुभा अस्पिताल के थर्ड फ्लोर पर उसका शब मिला शब इमेजनसी डिप मेर जो महिलाई हैं वो सड़कों पर उत्री हैं और महिला सुरक्ष्या सुनिश्चित करने की मांगिता हुआ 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 है